हलो दोस्तों भारत अपडेट्स चैनल में आपका स्वागत है और दोस्तों यह जो वीडियो है यह स्पेशल वीडियो रहने वाली है जो भी यहां पर पढ़ रहे हो सभी का मैना यहां पर लिखा हुआ है प्रमोशन के उपर ही यह दोस्तों वीडियो रहने वाली है पूरी की समझते हैं तो बहुत फायदे में ही रहते हैं और जो नहीं समझेंगे तो उनको थोड़ा बहुत पच्छाना पड़ सकता है तो यहां पर मैं आपको कुछ बताता हूं ठीक है तो यह पूरी वीडियो दोस्तों प्रमोशन के उपर रहने वाली हैं बहुत सारे कोमेंट यहां कि आ रहे थे स्वालों के आज आपको यहां पर जो है अंसर मिलने माले हैं दोस्तों देखो चाहे वो कोई सब्सक्राइब हो चाहिए वो बीड़ वाले हो बीड़ वाले इतना नहीं पूरोड़े पनोशन को लेकर ना ही पीजी वाले ना ही रूसा बैच वाले ठीक है ज्यादा जो स्टुडेंट्स की कमेंट आ रहे हैं वो आ रहे हैं फर्स सेकेंड और पहले थर्ड यह वालों के आ पहले थे बट आज से उनके आना बंध हो गए हैं ठीक है पिछले कल से तो दोस्तों देखो फर्स्ट और सेकेंड वाले चातर जो है जितने भी स्टोंट्स हैं वो पहले आप अपने आप ही सोचो ठीक है एक बात को सोचो कि आपको इस टाइम सिच्वीशन कैसी लग रही है इस टाइम सिच्वीशन कैसी लग रही है मतलों करोना को लेकर कैसी सिच्वीशन है आप भी खुद सोचो ठीक है अब आपना सोच लिया होगा ठीक है कम से कम यहां पे कितने 142-43 केस डेली के आ रहे हैं अभी मतलों पहले से बहुत कम हुए है ठीक है पहले से बहुत फर्क पढ़ आए केसी अभी हैं बट बहुत फर्क पढ़ दया है पहले से तीक यह आपको सभी को पता होगा जो फिर्स्ट और स्टोंड में और दोस्तों आप सबी कमेंट आरहें कि प्रमोशन होगा यह नहीं होगा तो तो देखो जो फाइनल इर वाले स्टोंड थेना तो उनके जो चीज़ मुझे नहीं लगती है उसके बारे में मैं नहीं बोलता हूँ ठीक तो उन्होंने पूछा था कि फाइनल एर वाले प्रमोट हो सकते हैं तो मैंने उनको पहले ही बोल दिया था कि इस बार पहली बात हुए कि situation के उपर depend करेगा दूसरा मैंने उनको बोला था कि इस बार जो है chances मतलब possibility बहुत ही कम है प्रमोट होने की ठीक है पिछल सार बोला था कि प्रमोट हो सकते हैं तो पिछले बार प्रमोट हो गये थे यह नहीं बोलना कि मेरे कहने से हो गये थे बट कुछ situation होती है दोस्तों प्रमोट की situation भी होती है ठीक है तो उसी को लेकर यहां पे भी मैंने उनको कहा था कि situation ठीक हो जाएगी मुझे लग रहा था कि situation ठीक हो गई है और हो रही थी धेरे-धेरे क्योंकि cases कम आ रहे थे दूसरा यह था कि situation ठीक हो ही गई थी ठीक है और इसी के उपर सब कुछ dependence और possibility बहुत ही कम प्रमोशन की लग रही थी इस बार तो मैंना उनको पहले बोल दिया था जोनोंना बात सुनी होगी तो उन्होंना तो पढ़ाई कर ली होगी जोनोंना नहीं सुनी तो उनको थोड़ा बहुत अभी पढ़ना पढ़ रहा होगा ज्यादा ठीक है तो अभी बात आ रही है first or second year वालों की दूस्तों इनके बारे में मुझे यही लग रहा है कि promotion के chances कम है ठीक है promotion second or first or second year वालों के भी chances कम है promotion की ठीक यह मुझे लग रहा है बाके मुझे पता नहीं बाके सरकार जो करेगी वही करेगी मेरे बोलने से या मेरे ना बोलने से पर्मोट होगे ठीक है और आप से भी कमेंट वोल थे कि आप प्रमोट करेवो तो दोस्तों मैं कोई university मैं नहीं लगा हूँ मैं भी आप ही की तरह चात्र हूं ठीक है आप ही की तरह student हूं मैं भी बट थोड़ा बहुत HPU को देखते हुए थोड़ा पहुत experience हो गया कि कैसे होगा क्या काम कैसे होगा ठीक है तो इसके बारे मैं आपको बताता देता हूँ तो मुझे इनके भी chances कम लग रहे हैं हाँ first year वालों का हो सकता है बट मुझे सच बताओ तो दोनों की chances कम लग रहे हैं ठीक है situation को देखते हुए ठीक है मैं यह नहीं बोल रहा हूँ कि दोस्तों कि आप promote मत हो ठीक है मत करो करो promote जिसको करना है करो बट मेरा कहने का मतलग है कि आप बाद मापको जटकाना लगेए ठीक है मैं देख रहा हूँ कि बहसे पिछले कल जोमिंट आया था आया था कि मुझे भी हंसी आये थी या पर्सों था आया था शाहिद मंट फाइनल रिबाले प्रमोट हो सकते हैं यह नहीं तो देखें उनको क्या मैं अभी कोमेंट करता है क्या रिप्लाइगा था उनको मैं कि खुद मतलों सीडियूइशन का पता चल रहा है हां मानता हूँ जोस्तों वैक्सिंद लगे हुई है सबी की बाजु में दर्द है एका दिन दर्द हो रही है मैंने भी पर समय लगवाई थी मेरी बाजुमें भी दर्द थी बहुत मतल थी लेफट हैंड में यह वैक्सिन लिए था एक्जाम होंगे तो आपने पहली वैक्सिन लगवा सकते थे तो इसका तो यह अलग टोपी हो गया बट जो में जो टोपीक है फर्स्ट और सेकंड वाले मुझे चांस इनके कम लग रहे हैं बाकि सरकार जो करेगी वो इनको करना है देखो अब यहाब बोले से कि खुद अबने आप पढ़ रहे हैं ठीक है उनको कोई नहीं पढ़ा रहा तिन चार पांच पांच मा साल लगा हुगा अब खुद बढ़ रहे हैं ठीक है और हमारे यह रूसा बैज था इनको तो डेट दो मिने पढ़ाई होती थी छे मिने नाम बोलने के लिए होता था कि छ पूछा है जो रूसाबैच वाले हैं अभी तकμεूठ ले रहे हैं अगर प्रमोठ ही करना है तो सभी को प्रमोठ करो फिर है वैसे भी मेरे बोलने से या ना बोलने कुछ नहोगा बट सभी को देखो ना पर सभी चात्र ही है वह तो नहीं है कि एक स्टूठ आज डुसरे तो एक को तो नहीं ऐसा हो सकता, करना है तो फिर सबी को कर दो, ठीक है, बाकी दोस्तो सरकार की मर्दी है, और बाकी बीर्ड वाले बैजारे तो ये तो कुछ बोल नहीं रहे हैं, रुसा बैच वाले भी एक्जाम दे रहे हैं, बैजारे, रिजल्ट का बेट कर रहे हैं, अभ की परिशानी मुझे अच्छी जरते पता है समझ सकता हो इनको जिनका हम तो लास चांस हो और फिर बार बार इनको निराशा हाथ लग रही हो बड़ दोस्तों घबराना नहीं है रूसा वैच वालो इस बार आपका हो जाएगा आपने मुझे पता है कि जो इतने टाइम तक टि पहले समस्टर में 12-13 पेपर बड़े हुए है ठीक है 12-13 पेपर एक समस्टर में थोड़े कम हुए थे फिर आगे थोड़े कम होते गए थे बड़ जो पहले दो समस्टर है ना I think मेरे सार्ज इतने पेपर बड़े हुए है 12-13, 11-12 इतने पेपर पड़े हुए है तो देख लो आप से कितना ज़्याद है नहीं पड़ा हुए है अब आप फिर भी इनको ही बोलोगे तो फिर आप नहीं समझ सकते है इनको रूसा वैजबलों को ठीक है तो भगवान से तो मैं यही प्रे करूँगा कि इनका कि बहुत परिशान है सभी के सभी बहुत परिशान है चाहिए वो कोई भी ज्यादा ज्यादा जो यह रूसा भी आचाना 2013-14 तेरा जोदा को छोड़ो बो तो मुझे पता है उनका बट 15 और 16 बालों के लिए चांस है भी बट जो 15 बाल है ना उनका तो बेजारों का भी लास अगर इसमें हो गए तो ठीक है उसके बाद इसके बाद इनके पास कोई भी चांस नहीं है क्योंकि इनको गोल्डन चांस मिला था और फीस भी 55,000 उनका पे की है पर समस्टर गी ठीक है तो दोस्तों सभी स्टूडेंट ही है यह बात तो आप भी समझ रहे होंगे किसी की भी अगर अगर अभी भी प्रमोर्शन के सहारे बैठे हो मैं दोस्तों देखो सिंपल सी बात है घुमा फिराके मुझे नहीं आती बाते करने मैं सिंपल आपको बोल रहा हूं कि देखो, प्रमोशन होगा, तब भी ठीक है, नहीं होगा, तब भी ठीक है, बट, आप बैक अब लेके रखो ना, ठीक है, आप बैक अब के साथ चलो, आप इस बरो से बैठे हो कि हम प्रमोट हो जाएंगे, अगर भाईजांस ना हुए तो, यह सोचा आपने, अगर ना हुए बैक अब लेके चलोगे न, अपने एक्जाम का, तो आपको दिक्कत नहीं आएगी, आप चाहे प्रमोट हो, फर्स्ट और सेगंडिर बार की बात कर रहा हूँ, आप चाहे प्रमोट हो, या आपके एक्जाम हो, प्रमोट होंगे तब भी, आपके लिए बैठे रहेगा फिर हम नहीं प्रमोट ही होंगे, बतलो पक्का यह पूरा यही लगा के, आस लगा के बैठे हो आप, तो आस लगाओ, थोड़ी सी लगाओ, भाकी बैक अप रखो अपना, ताकि आपको एक्जाम कोई दिक्कत ना है, वैक्सिन सभी को लगी दोस्तों, आपको ही नहीं लगी वै कैसे अभी जो हैं, आपके फाइनल इरवालो, उन्होंने भी ऐसी बोले थे कि प्रमोट हो जाएंगे, प्रमोट हो जाएंगे, बट मैंने इसके उपर वीडियो नहीं बनाई थी, कि मुझे नहीं लग रहा था प्रमोशन के बारे में, ठीक है, और बाकी छातर संगठन लग कंडिशन सम सकते हैं, पिछले पास कितना ज्यादा करोना का मतलों ये फैला हो था करोना, अभी थोड़ा ठीक हुए है, तो अभी आपके एक्जाम ले रहे हैं, बाकी छातर संगठन आपके लिए कर रहे हैं, ठीक है, जो भी करने हैं, वो अपने इसाफ से सही कर रहे हैं, और जो बाकी करेगी, वो सरकार करेगी, ठीक है, तो सरकार के उपर डिपेंड पूरा मत हो, आप पूरी आस मत लिगा के बैटो कि हम प्रमोट हो जाएंगे, फर्स और सेकेंडर वाले, अपना बैक अप लेके चलो, आपको दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है, बाकी जितने भी ये स्टूरेंट हैं, बीर्ड वाले, तो कोई भी प्रमोशन नहीं होगा, ये तो आपको पता होगा, बीर्ड वालों के भी डेट शीट आ चुकी है, बिचारे फर्स्ट इर वाले स्टूरेंट, उन्होंना क्या पढ़ाएं, उनके पास भी वुक्स नहीं होगी, कियों के प नेट वक नहीं होगा, कियों के पास बुक्स नहीं होगी, और फाइनल ये वाले स्टूरेंट हैं, उनके साथ भी ऐसे हुआ होगा, हना, मतलब बहुत सारी परिशानिया हैं, अभी क्या कर सकते हैं, हना, परिशानिया सभी को हैं, सभी फेज कर रहे हैं, देखो अभी फाइ परिशानी है बड़ उन्हें आज एक्जाम दिया है ठीक है तो आपको मैं ही बोल रहा हूं कि वस बैक अप रखे चलिए सब सही रहेगा ठीक है तभी आप मतलों फाइदा में रहोगे अगर आप बैक अप लेकर नहीं चलोगे तो आपको अनुक्सान है फिर ठीक है और मुझ मुझे बता है मेरे पर सभी भरोसा करते हैं ठीक है मेरे उपर सभी भरोसा करते है अगर मैं ऐसे बोल देता हूं कि फर्स्ट और सेगड़े पर प्रमोट हो जाएंगे और बाद मैं आपको पता चले कि नहीं होंगे तो फिर किसका नुक्सान होगा मेरा के आपका ये सोचो तो I think I hope अभी आप जो है इस बात को समझ गए होंगे आसानी से बस मोलने का मतलब यह है कि प्रमोशन हो चाहे एक्जाम हो आपका नुक्सान नहीं होना चाहिए आपका फाइदा होगा दोनों तरीकों से दोनों तरीकों से फाइदा इस हिसाब से होगा अगर आप अभी से थोड़ थोड़ पढ़ना शुरू कर दोगे मतलब बैक अप रखो अगर एक्जाम आगे तो हम एक्जाम भी देजेंगे अगर एक्जाम नहीं होगा हम प्रमोट हो जाएंगे ठीक है मतलब बैक अप रखो ठीक है बाकी दोस्तों रूसा वालो आपका मेंटेनेस अभी चली हो यह विबसाइट तो देखते हैं आज क्या होता है बहुत जादा ही टाइम हो गया आपका मेंटेनेस के उपर जैसे आता है आपको बदाता हूँ ठीक है जिन्होंने टेलेग्राम के उपर जोइन नहीं किया आपको जोड़ा मुश्किर हो जाता है कभी अभी तो मैं बहां पर लिख के बता देता हूँ तो प्लीज टेलेग्राम जोइन कर लेना भारत अपडेट्स नाम से है टेलेग्राम चैनल ठीक है बहाँ सर्च करना है भारत अपडेट्स और उसको जोइन करना है ठीक है तो यह था आज किस वीडियो में वीडियो कर अच्छे लगे तो लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जुरू करिएगा मेरी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए थैंक्यू